दो लाख में बन गया IPS साधिकारी बैच और वर्दी के साथ गिरफतार पुलिस ने एक फर्जी IPS को गिरफतार किया है गिरफतार फर्जी IPS के पास से पुलिस ने एक RS-200 परसर बाइक और खिलोनी के एक पिस्टल तथा कई दस्ता बेज बही बरा मत किया है फिलहाल पुलिस फर्जी IPS से सकते से पुश्टाच कर रही है कैसे बना IPS पुलिस ने पुश्टाच के क्रम गिरफतार IPS ने बताया कि जिले के खेरा निवासी मनूर्ज सिंग नाम के वक्ती ने दो लाक रुपया लेकर वर्दी और नकली पिस्टल उपलब्द कराया है बाइक के समद में IPS ने बता कि कुछ महीने पहले उसकी शादी हुई थी उसमें उसे दहेज के रूप में बाइक मिला था फिलहाल पुलिस मामले की जांच कर रही है पुलिस का कहना है कि अब मनूर सिंग के बारे में जांच का रिली जा रही है बहुत जल्द उसकी भी गिरफ्तारियों की जाएगी गिरफ्तार फर्जी IPS के पहचान बिहार के लखी सराय जिले के हलसी थाना अंत्रगत गोवर्धन बिगा निवासी बबलू मांची के रूप में पुत्र मिधलेश कुमार के रूप में हुई है संदिग्द रूप से घुमते हुए धराया फर्जी IPS इस समद में जानकारी देते हुए स्ट्पो सतीश सुमन ने बताया कि शुकवार को सिकंद्रा जमोई जोटसित जिला पईशद अधक शवास के आगे से सकंद्रा पुलिस से संदिग्द रूप से घुम रहे एक फर्जी IPS को गिरफतार गया है गिरफतार युवक से पूश्टार्च के गरब में पता चुला है कि वो लसीक रायजिले के हलसी थानाक शेत्र अंत्रगाद गोवर्धन बेगा गाउन निवासी भगलू माजी का पुत्र मितिलीश माजी है इस दुरान पुलिस ने उसके पास से एक RS-25 बाइक भी सब्द क्या है साथी युवक के पास से दो लाग का फर्जी चेक, पैन कार्ड, अधार कार्ड, एवा, एक मोबाइल सेट, एक खिलोने वाला पिस्तिल को सब्द क्या है फिलाल सिकंद्रा पुलिस के दोरा जाच परताल की जा रही है